श्री राधे। नमस्कार दोस्तों, आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। मैं विजेंद्र आज आपके लिए एक और कथा लेके आया हूँ। आज की जो कथा है वो श्री राधा रानी और उनके एक भक्त की। बरसाने में एक संत रहते थे। kishori ji का बहुत भजन करते, मंदिर जाते, आरती करते, बड़ी निष्ठा थी उनकी। राधा रानी के चरणों से उनका ध्यान कभी हटता ही नहीं था। लेकिन जब मंदिर में जाते तो वो देखते थे कि बाहर से आने वाले लोग कोई फूल माला लेके आ रहा है, कोई श्रृंगार का सामान लेके आ रहा है, कोई राधा रानी के लिए वस्त्र लेके आ रहा है, पोशाक लेके आ रहा है, कोई भोग लगाता है, सभी कुछ ना कुछ जरूर लेके आते हैं। लेकिन मैं कैसा भक्त हूँ, मैंने आज तक श्री जी को कुछ भी नहीं दिया। आज मन में उनके ये बात आ गई, घर कर गई। तो उन्होंने सोचा कि मैं राधा रानी को एक पोशाक भेंट करूं। हाँ, मैं एक पोशाक राधा रानी को ज़रूर भेंट करूंगा। अब तो महाराज वो पोशाक बनाने में लग गए। संत जी उस पोशाक को दिन रात एक करके बनाने लगे और यकीन मानना बंधुओं, एक महीना लग गया उन्हें। एक महीने बाद बड़े खुश हुए। आज हाथों में पोशाक ली है, उस पोशाक को लेके बरसाने की सीढ़ियों में चढ़ने लगे। बड़ी सुंदर पोशाक है और आप सभी जो बरसाना गए होंगे वो जानते होंगे कि राधा रानी के मंदिर में काफ़ी सीढ़ियाँ हैं। तो उन सीढ़ियों पे राधे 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 कहते हुए चढ़े जा रहे थे। लेकिन राधा रानी की तो कुछ और ही इच्छा थी। जब बीच रास्ते आधा रास्ता पार हो गया तभी एक छोटी सी लड़की आई, बालिका आई और उन महात्मा जी को कहती है, बाबा बाबा कहाँ जा रहे हो? बाबा ने कहा, लाली मैं श्री जी के दर्शन करने जा रहा हूँ। अच्छा बाबा, ये आपके हाथ में क्या है? बाबा ने कहा, लाली मैंने kishori ji के लिए एक पोशाक बनाई है, ये पोशाक आज मैं भेंट करूँगा। सब उन्हें कुछ ना कुछ भेंट करते हैं तो आज मैं ये पोशाक बना के लाया हूँ। वो लड़की कहती है, बाबा ये पोशाक तो मुझे दे देना। देख श्री जी को तो सभी लोग कुछ ना कुछ भेंट करते हैं, उनके पास बहुत सारी पोशाक भी है, लेकिन बाबा तो ये मुझे दे दे। महात्मा जी बोले, ना बेटी ना, ये पोशाक मैंने बड़ी मुश्किल से बनाई है, एक महीना लग गया, मैं तुझे बाजार से दूसरी दिलवा दूंगा। अब वो बच्ची भी मचल गई और महात्मा जी का आज हाथ पकड़ लिया। कहते हैं, बाबा तुम मुझको ये पोशाक दे दे।
अब संत भी जिद कर रहे हैं, ना लाली ना, ये पोशाक नहीं दूंगा, मान जा। अब वो बच्ची भी इतनी जिद्दी थी कि वो पोशाक उन महात्मा के हाथ से ली और छीन कर भाग गई। महात्मा जी पीछे पीछे भाग रहे हैं, अरे लाली पोशाक दे दे, लाली पोशाक दे दे, बेटी पोशाक दे दे, मुझे श्री जी को अर्पित करनी है। महात्मा जी दुखी हो गए, वो पकड़ में नहीं आई। अब वहीं बरसाने की सीढ़ियों में बैठ के, मंदिर की सीढ़ियों में बैठ के रोने लगे। अब जब कई संत लोग, महात्मा लोग सीढ़ियों से जा रहे थे तो उन्होंने देखा और पूछा कि महाराज क्यों रो रहे हो? तो सारी बात बताई कि तुम तो जानते हो मैं बूढ़ा, मेरे मन में आया कि मैं राधा रानी को एक पोशाक भेंट करूं। जैसे तैसे एक महीना लगा के मैंने सुंदर पोशाक बनाई, लेकिन एक बच्ची आई और वो उस पोशाक को लेके चली गई, अब मैं क्या करूं? अब वो संत कहते हैं जिन्होंने पूछा था, अरे भाई ले गई सो ले गई, अब रो क्यों रहे हो, वो तो वापस आने से रही, चलो ऊपर चलो मंदिर में चलते हैं, थोड़ा kishori ji का दर्शन कर लें। अब थोड़ा रोना बंद हुआ, मंदिर की सीढ़ियों में चढ़े जा रहे हैं, लेकिन अनमने मन से, अनमने मन से आज राधा रानी का दर्शन करने जा रहे हैं और सोच रहे हैं, kishori ji मुझसे आज क्या अपराध हो गया, क्या आप नहीं चाहती थी कि मैं आपको कोई पोशाक दूं? शायद आपको ये मंजूर ही नहीं था, शायद मैं पापी हूँ kishori ji, नहीं तो आप ऐसा कभी नहीं करते। मुझसे ज़रूर कोई ना कोई गलती हुई है और उस गलती की सज़ा आपने मुझे दी है। ऐसा सोचकर वो बड़े दुखी होकर मंदिर में चले जा रहे हैं, मंदिर की ओर बढ़े जा रहे हैं। अब श्री जी के मंदिर में अंदर जाकर खड़े हुए, लेकिन अभी दर्शन खुलने का समय नहीं हुआ था तो सामने खड़े रह गए। थोड़ी देर के बाद जैसे ही श्री जी का दर्शन खुला, पट खुले, तो वो संत क्या देखते हैं कि जो पोशाक वो बालिका लेकर भागी थी वो ही पोशाक आज मेरी राधा रानी धारण करके बैठी हैं। श्री जी ने वो ही वस्त्र पहने थे जो वो लड़की लेके भागी थी। ये देखते ही महात्मा की आंखों से आंसू बहने लगे। महात्मा कहते हैं, kishori ji मैं तो ये पोशाक आपको खुद देने वाला था, क्या आपसे इतना भी सब्र नहीं हुआ, मुझसे आप छीन कर ले गई? कहते हैं kishori ji ने कहा, बाबा तुमने इतने प्रेम से एक महीने तक मेहनत करके ये पोशाक बनाई, ये पोशाक नहीं है, ये वस्त्र नहीं है, ये कपड़े का टुकड़ा नहीं है, इसमें तो तेरा प्रेम है बाबा, और प्रेम को पाने के लिए तो दौड़ना पड़ता है, और आज मैं दौड़ी।
बाबा मुझसे सब्र नहीं हुआ, इसलिए मैं खुद लेकर आई। अब जैसे ही महात्मा ने सुना तो चरणों में गिर गए हैं और कहते हैं, kishori ji आपने आज मेरे जीवन को सफल बना दिया है, अब मेरी कोई इच्छा नहीं है kishori ji. तब उन महात्मा ने श्री जी का दर्शन किया और वहाँ से गए हैं और आज महात्मा के भाव को श्री राधा रानी ने पूरा किया है। प्रेम से कहिए श्री राधे। आशा करता हूँ दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज़ को नोटिफिकेशन मिलते रहें। श्री राधे।